भाई ज़िंदगी का भी वो मज़ा नहीं रहा। मास्क पहनो, यहाँ मत जाओ, वो मत करो, हाँ मज़ा ही ख़राब हो चुका है। और भाई ज़िंदगी बड़ी छोटी है, चला घूम के आते हैं बैंकॉक। अरे ज़िंदगी बड़ी छोटी है, चल घूम के आते हैं बैंकॉक। अबे ओ तू वीडियो अच्छी बनाया कर, वरना कर दूंगा तुझे यूट्यूब पे ब्लॉक। तो यार मेरा नाम है रोहित और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Redmi Note 9 Pro की MIUI 12.5.1 update के बारे में। तो यार अगर आपने फीचर के बारे में जानना है तो मैंने इस पे फुल वीडियो बनाई हुई है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप चेकआउट कर लीजिए आप जो है कौन कौन से नए फीचर आए हैं। और अगर आपको battery drain and battery charging test का देखना है तो उस पर भी मैंने वीडियो बनाई हुई है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो बाकी देखते हैं क्या कुछ यहाँ पर हमें जो है इम्प्रूवमेंट्स देखने को मिली हैं 12.5 की अपडेट में। तो दोस्तों पहले मैं आपको वर्जन नंबर यहाँ पर दिखा देता हूँ एक बार। तो आप देख सकते हैं MIUI 12.5.1 what's new में जाते हैं तो यहाँ पर कुछ देखने को ज़्यादा नहीं मिलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है Redmi Note 9 Pro। तो यहाँ पर पहले तो बेंचमार्क की बात कर लेते हैं, क्योंकि आप सभी के बहुत सारे कमेंट आते हैं कि बेंचमार्क जो है वो दिखाइए। तो चलिए पहले शुरू कर लेते हैं यहाँ पर गीक बेंच से। तो देखते हैं क्या स्कोर हमें गीक बेंच का देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यार फाइनल स्कोर जो है वो सिंगल कोर का 560 आया है एंड मल्टी कोर का 1661 आया है, जो कि सिमिलर है पिछली अपडेट से, तो कोई ज़्यादा इशू यहाँ पर नहीं है। तो अब यहाँ पर कर लेते हैं N two two benchmark test. तो देखते हैं क्या हमें यहाँ पर स्कोर देखने को मिलता है, क्योंकि आप सभी के काफ़ी सारे कॉमेंट आए थे कि यार एन टू टू बेंचमार्क भी करिए। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं क्या हमें देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्कोर आ चुका है two lakh three thirty six thousand के करीब। तो यही स्कोर है दोस्तों। अब यहाँ पर अब हम करने वाले हैं यहाँ पर थ्रॉटल टेस्ट, उसका भी देखते हैं कि क्या होता है। तो यहाँ पर थोड़ी सी लैग आई है, आपने देखा होगा। तो चलिए अब यहाँ पर कर लेते हैं सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट। तो देखते हैं कि इसका क्या रिजल्ट हमें देखने को मिलता है, क्या स्कोर आता है, कैसी परफॉर्मेंस रहती है डिवाइस की। तो दोस्तों यहाँ पर ये भी जो है वो फिनिश हो चुका है, 15 मिनट लगे हैं। तो यहाँ पर अभी आप स्कोर देखेंगे तो 1,53,000 के ऊपर मैक्सिमम गया है। एवरेज जो है वो 1,33,000 के करीब रही है और मिनिमम जो है वो 113 एक 1,13,000 के करीब। तो इसकी जो परफॉर्मेंस है इतनी अच्छी मेरे को नहीं लगी। तो आप अपना, अगर आपने टेस्ट ये किया है तो आप ज़रूर बताइएगा कि आपकी फ़ोन की परफॉर्मेंस कैसी है। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं यहाँ पर रैम मैनेजमेंट की, तो यहाँ पर अभी आप देखेंगे मैंने काफ़ी सारी एप्लीकेशन खोली हुई हैं, तो यहाँ पर 1.7 जीबी जो है वो रैम अवेलेबल है, four G B out of four G B. तो सारा सब कुछ क्लियर कर देते हैं अभी। तो यहाँ पर आप देखेंगे 1.8 जीबी जो है वो दिखा रहा है, तो 1.7 जीबी। तो यार रैम मैनेजमेंट भी मेरे को इतनी ठीक ठाक नहीं लगी। आप देखेंगे जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वो अच्छे तरीके से काम करता है, कोई इशू आपको नहीं आएगा। पर थोड़ा सा मेरे को आप देखेंगे स्लो मेरे को देखने में लगा। आप देखेंगे यार अभी लगाते हैं तो थोड़ा सा स्लो है, ज़्यादा नहीं पर थोड़ा सा स्लो मेरे को लगा आगे से। तो चलिए दोस्तों अब यहाँ पर बात करते हैं परफॉर्मेंस की एज ए यूआई। तो यार यहाँ पर आप देखेंगे हाँ फ़ोन स्मूथ तो है, ऐसा नहीं है कि फ़ोन जो है वो स्मूथ नहीं है, पर मेरे हिसाब से ज़्यादा स्मूथ हो सकता था, क्योंकि मेरे को थोड़ी बहुत लैग अभी भी देखने को मिल रही है, थोड़े बहुत स्टटर आते हैं। और यहाँ पर इतना जब आप एनिमेशन को ओपन एंड क्लोज एप्लीकेशन को करते हैं तो यार थोड़ी सी जटरी फील आती है कि यार इतना स्मूथ नहीं है। पर अगर आप यहाँ पर यानी कि इस ऐप ड्रॉ में जाते हैं वापस, तो यहाँ पर थोड़ी सी मेरे को परफॉर्मेंस अच्छी लगती है, पर यहाँ पर होम स्क्रीन में जो है ज़्यादा स्टटर्स जो है यानी कि यार स्मूथ नहीं लगता है। तो ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। वैसे ठीक है पर स्मूथ मेरे को ये अभी भी नहीं लगता है जो पहले होता था एंड्रॉयड 10 में। तो अगर हम यहाँ पर बात करें दोस्तों कैमरा की, तो यहाँ पर यार फ्रंट फेसिंग कैमरा बिल्कुल ठीक है, कोई मेरे को इशू नहीं लगा। तो यहाँ पर मैंने जो है एक पोर्ट्रेट एंड एक नॉर्मल शॉट लिया था, तो मेरे को इन दोनों ही पिक्चर्स में सब कुछ ठीक लगा। मेरे को ऐसा बिल्कुल भी महसूस नहीं हुआ कि यार जो कैमरा है वो डाउनग्रेड किया गया है। और जैसे ही जो वीडियोज़ हैं तो यहाँ पर 30 एफ पी एस पे स्टेबलाइजेशन आपको मिल जाती है, तो स्टेबलाइजेशन भी मेरे को ठीक लगी। आप देख सकते हैं थोड़ी बहुत ऊपर नीचे होती है पर ज़्यादा नहीं, पर मेरे को स्टेबलाइजेशन भी ठीक लगी। कलर्स एंड फोकस भी काफ़ी अच्छा है। 60 एफ पी एस में आप देखेंगे स्टेबलाइजेशन जो है वो इतनी अच्छी नहीं है क्योंकि है ही नहीं तो नहीं मिलती है, पर कलर्स एंड ऑल that जो है वो मेरे को अच्छे देखने को मिले। Colour reproduction and dynamic range सब कुछ यार मेरे को ठीक लगा। मेरे को ऐसा बिल्कुल नहीं लगा कि यार जो कैमरा है उसमें डाउनग्रेड किया गया है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें दोस्तों गेमिंग की, तो यार कि गेमिंग आपको कैसी देखने को मिलती है, तो अगर आप BGMI या PUBG दोनों ही सेम ही हैं। तो यहाँ पर अगर हम सेटिंग्स में जाते हैं दोस्तों, तो ये तो मेरा अपना जुगाड़ है यहाँ पर, पर आपको जो है स्मूथ एंड बैलेंस में अल्ट्रा ऑफिशियली देखने को मिलती हैं एंड HD में हाई तक, इससे ज़्यादा कुछ नहीं मिलता है। ये मेरी जो है अब मैंने अपना जुगाड़ किया हुआ है, तो आप इसके बारे में बिल्कुल मत पूछिएगा क्योंकि ऑलरेडी मेरे चैनल पे दो स्ट्राइक आई हुई हैं, तो मैं इस पर कोई वीडियो नहीं बना सकता। तो यहाँ पर अगर हम बात करें गेमिंग की, तो स्मूथ एंड एक्सट्रीम में मैं आपको जो है वो गेम खेल कर दिखा देता हूँ यहाँ पर। तो मेरे को गेमिंग जो है वो यार ठीक ठाक लगी, कोई इश्यू मेरे को नहीं आया, इवन 60 FPS पे भी। तो यहाँ पर आप देखेंगे यार एकदम मक्खन की तरह मेरे को गेम लगती है 60 FPS पे। पता नहीं यार ये Xiaomi वाले, PUBG वाले जो है स्नैपड्रैगन 720 जो है गेमिंग प्रोसेसर है, तो उसमें भी ये 60 FPS क्यों नहीं देते हैं। कितनी आसानी से और आराम से गेम चलती है, पर ये देते ही नहीं है, पता नहीं क्या बात है। ओ पीछे, ओ पीछे, ओ पीछे आ गया। ओ मार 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 दे मार दे मार दे मार दे मार दे मार दे मार दे, मार गया। कवर कित्थों मेरे को, आपको कवर है नहीं, तेनू कित्थों कवर करा। कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं, चलो चलो चलो। आ दे देखिया, मैनू पता सी इत्थे लुकिया होना आ। आ दे आ दे आ दे आ दे आ दे आ दे, मार के तीन मारते। ओ आ दे, ओ इनू मार, ओ मार दे पिछों, मार पिछों, मार पिछों। ओ पिछे आ गया, एक और आ गया, मार गया। छे मारते आपा, ये तो अपने ही है सारे। चक चक चक, ओदे चक, ओदे ओ आवे आवे आवे, आ मार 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 मार, ओ मारता मारता मारता, ओ साह ले ला, साह ले ला, आपा ग्यारह मारते बंदे, साह ले ला तू, साह ले ला, ओ ओ साह ले ला। ओ मैं तो केयरफुल ही है। ओ जित गए यार, ओ पट्ठा बह गया तुहाडा। तो दोस्तों आपने देखा होगा यार बिल्कुल भी लैग मेरे को देखने को नहीं मिली गेम में, तो मेरे को यार परफॉर्मेंस जो है वो काफ़ी अच्छी लगी। तो यहाँ पर मैंने ये सारे टेस्ट किए, तो यहाँ पर हीटिंग इशू भी मेरे को यार बिल्कुल भी देखने को नहीं मिला। चलिए थोड़ा सा ही किया है, ज़्यादा नहीं। तो 40 डिग्री टेम्परेचर है बैटरी का, फ़ोन का, जो भी आप कह सकते हैं। तो यार मेरे को जो है अपडेट तो अच्छी लगी है, ऐसा नहीं है कि अपडेट अच्छी नहीं है, अपडेट ठीक है। थोड़ी बहुत लैग एंड स्टटर आपको देखने को मिलेंगे जो आगे भी मिलते ही थे, पर फ़ोन की परफॉर्मेंस अच्छी हो गई है, थोड़े बहुत नए फीचर आ गए हैं, पर यार अपडेट फिर भी मेरे को ठीक ठाक लगी। तो यार ये सारी इन्फॉर्मेशन थी यहाँ पर Redmi Note 9 Pro की नई अपडेट MIUI 12.5.1.0। तो यार आज के लिए बस इतना ही।